हाई गाईस रोहित रोहित का युद्धा आज नेदरान्ट से लड़ने वाले हैं ग्यारा के ग्यारा ओधर आप जैसे कि आप लोग देखे पाकिस्तान को किस तरह विराट कोहली ने रोंदा और इसी तरह उमीद है कि हमारे रोहित के युद्धा फिर से नेदरान्ट को हैं तो आपको अधिक जानकारी के लिए मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और यह देखे जिस तरह से बेटिक का अंदाज चल रहा है रोहित खोली का आउमीद तो करते हैं कि इस बार रोहित को फिर से सतक मारेंगे अगले बार चुक गये थे लेकिन इस बार तो निरतारिंद की खैर नहीं और रोहित सर्मा की कप्तानी में इंडिया इस बार वर्ल्ड कप जरूर लाएंगे और सबसे बड़ी बात है और सदीफ हमारे पास है जो अगले मेंच में तीन विगट लेते हैं इस बार आप पांच विगट लेंगे अब देख सकते है और जल्दी से जल्दी आप लोग तयार हो जाए क्योंकि साड़े बार बज़े से मेंच स्टार्ट हो रहा है तो आप लोग अपने जगब बैट जाएए और मेंच कानन लेंगे लिए कभी भी बॉलिंग चलेगा और साथी सूर्य कुमारी आदब का दबर्दंदार वेट बॉलर के रूप में हमारे पास अस्वीन है साथ ही हमारे पास अक्सर पटेल भी है और साथ ही रहूल का रहूल का आज क्लाइसमेक्स देखने को मिलेगा तो सब आप लगे रहिए और इंडिया का मेंच जीताने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा चैर करिए और टीबी के पास जल्दी से जल्दी आप लोग बैठ जाईए भुबनेसर कुमार गंद आजा देखके लगाया जा सकता है कि आज उनका स्वीमिंग का जादू बहुत ही बढ़िया से देखने को मिलने वाला हम लोगों का तो सो गाइज प्लीज आप लोग कहीं जाईएगा मत साड़े अगले बार तो तीन विकेट लिए थे आसा करते इस बार पांच विकेट ले और हिंडिया को हर्दिक पांडिया से काफी ज़्यादा उमीद है और कारतिक जी का इस्टाइल तो देख कैसा लग रहा है कि इस बार तो निर्दालेंड के छक्के का छक्के छुड़ाएंगे और राहुल जी पुरा मासुम लग रहे हैं चहरे से देखने के लिए लेकिन राहुल के जब बल्ला चलता है तो फिर किसी की नहीं सुनते हैं और आजाईए जल्दी जल्दी कुछ भी काम कर रहे तो सारा काम छोड़ दीजे और इंडिया का इंडिया और निजरलेंड का मजा लेने के लिए टीवी के पास आजाईए तो सोग आयस लगे रहे हैं जैहिंद जैभारत